हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं बहुत प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का door mat. मेरे वीडियो पर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमने देखें दो कलर की पट्टियाँ हमने कट करके रखी हुई हैं, एक एक इंचेस की पट्टी हमने कट की है इस तरीके से। तो इसी से हम door mat बनाएंगे, बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाने वाले हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखें इस तरीके से सबसे पहले हम इस डिज़ाइन को कवर करेंगे। देखें यहाँ से हमने यहाँ से फंदे डाल रखे हैं और इसी तरीके से हम बिल्कुल स्टार्टिंग से यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखें यहाँ से सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से एक फंदा बढ़ाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। आप देखिए यहाँ से एक फंदा छोड़ते हुए यहीं से हम पलट लेंगे और ऊपर की साइड जाएंगे। इस तरीके से सभी फंदों को बुनना है, हमें एक साथ में बुनना है, ठीक है। यहाँ से सभी फंदों को बुनेंगे, इस तरीके से सभी फंदों को बुनेंगे। अब यहाँ से देखें बुन लिया, बुनने के बाद यहाँ से पलट देंगे इस तरीके से। अब एक इंच देखिए यहाँ से एक फंदा गोल राउंड किया, एक फंदा बढ़ा लिया, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ आठ नौ और एक फंदा फिर से हम छोड़ेंगे और यहीं से पलट देंगे। ध्यान रखें एक एक फंदा नीचे की साइड यहाँ पे हमें छोड़ना है, ठीक है। अब यहाँ से देखें ऊपर की साइड जाएंगे इस तरीके से, सॉरी यहाँ पे हम देखें एक फंदा बोले थे नौ, यहाँ पे पहले एक फंदा छोड़ना है, फिर अब यहाँ पे दो फंदे छोड़ने हैं और यहीं से पलट लेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखें तभी समझ में आएगा। अब यहाँ से सभी फंदों को बुनेंगे, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, बिल्कुल भी वीडियो को लॉन्ग नहीं बनाएंगे। आप लोग जो है बिल्कुल वॉच करते रहें और हमारे साथ बने रहें, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। तो न्यू है अगर पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं। तो देखिए यहाँ से इसे एक फंदा इस तरीके से, फिर से यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ से आसान होता है बिल्कुल इस तरीके से फंदा बढ़ाना। तो यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे, तो देखें यहाँ से सभी फंदों को बुनेंगे। अब यहाँ से हम दो फंदे छोड़ते हुए यहीं से पलट लेंगे। आज है थोड़ा सा मस्ती करने का मूड, तो आप लोग इस तरीके से आप लोग हमारे साथ जुड़े रहें और डिज़ाइंस को बनाते रहें। तो देखें यहाँ से सभी फंदों को एक साथ में बुनना है हमें। तो यहाँ से बुनते हुए हम ऊपर की साइड जाएंगे फटाफट और यहाँ से देखें आप इस तरीके से सभी फंदों को बुनेंगे। फिर से एक बार गोल राउंड मारेंगे यहाँ से और एक फंदा हम बुन लेंगे, ठीक है। एक फंदा बुनते हुए यहाँ से नीचे की साइड जाएंगे और यहाँ से देखें तो एक बार मुझे काला बनाना है, एक बार गोरा, यानी कि एक बार काला बनाना है, एक बार लाल, ठीक है। एक एक करके कली को हमें इस तरीके से बुनना है, फटाफट से इस तरीके से बुनते जाएंगे। और यहाँ से हमारा हो गया कलर ख़त्म, तो हम यहाँ पे कर लेते हैं नया कलर ऐड। तो कलर को ऐड करेंगे, पट्टी को फैलाएंगे, पट्टी के बीच में इस तरीके से पट्टी को रखेंगे और इस तरह गोल राउंड करते हुए फिर से इसकी बुनाई करना स्टार्ट कर देंगे। यहाँ से देखें तो कल की वीडियो होने वाली है बहुत ही खास। कल की वीडियो को करें चेकआउट और हमारे साथ देखें कौन सी वीडियो आने वाली है कल की। कल की वीडियो तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऐसे आगे की साइड फोल्ड करते हुए इसे बुन लेंगे, ठीक है। बुनना है, छोड़ना नहीं है। इस तरीके से आप बुनेंगे और यहाँ से एक बार गोल राउंड करेंगे, फिर से रेड कलर को बढ़ाएंगे, ठीक है। रेड कलर को बढ़ाएंगे, यहाँ से देखें ब्लैक को करेंगे रेड और यहाँ पे दो फंदा फिर से हम यहाँ पे छोड़ देंगे। इन्हें हमें पीछे छोड़ते हुए चलना है ऊपर की साइड। देखिए अब फिर से छोड़ेंगे और यहीं से रेड कलर को कंटिन्यू करेंगे। इस तरीके से कंटिन्यू करते हुए ऊपर की साइड की करेंगे बुनाई, ठीक है। इस तरीके से बुनते हुए ऊपर की साइड जाएंगे और यहीं से हम पलट लेंगे। पलटने के बाद इस तरीके से ब्लैक कलर को करेंगे ऐड, ठीक है। ऐड कर लिया। यहाँ से देखें अब यहाँ से हम ब्लैक को बुनेंगे, पलट देंगे। पलटने के बाद देखें यहाँ से अब ब्लैक को हम फिर से बुनेंगे। सच में बहुत ही मज़ा आने वाला है इस डिज़ाइन को बनाने में। पता है फटाफट से ये डिज़ाइन बन जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बहुत जल्दी जल्दी बनती है अगर आप इसे बनाएंगे तो। इस तरीके से आसानी से आप बना सकते हैं। अगर आप बनाना चाहें तो इस तरीके से देखें यहाँ से फिर से हम बुनेंगे और तीन फंदे बुनेंगे, चार, और यहीं से दो फंदे काले छोड़ देंगे, ठीक है। ऊपर की साइड लाल कलर से बनाएंगे यहाँ पे। और ये वाला डिज़ाइन जो है वो स्टार से बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है और बिल्कुल आसानी से बनता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। अब यहाँ से फिर से हम ब्लैक को बुन लेंगे। देखिए यहाँ से अब यहाँ से देखें, जब रेड कलर हमारा बुन गया है इस तरीके से, यहाँ से बुन गया है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, ब्लैक से करेंगे रेड के दो, अभी तक दो छोड़ते हुए जा रहे थे ना, अब रेड को दो करेंगे, दो का एक और यहाँ से एक, दो और एक फंदा ब्लैक का हम सिर्फ एक फंदा हमें उठाना है, ध्यान रखें एक ही उठाएं, दूसरा नहीं, एक उठाएंगे। यानी कि यहाँ पे दो छोड़े थे तो एक बुनेंगे और एक छोड़ देंगे, इसी तरीके से छोड़ा पड़ा रहेगा। अब यहाँ से देखें आगे की साइड इस तरीके से सीधी साइड से लेंगे, ठीक है, यहाँ से सीधा लेंगे और पलट देंगे। पलट दिया, पलटने के बाद आप देखें यहाँ से दो फंदे हैं, फिर से रेड का एक करेंगे, रेड से ब्लैक का, और यहाँ से एक, दो, तीन। अब देखिए जो फंदा हमने छोड़ा था ना ब्लैक का वो भी बुन लिया, आगे से एक एक फंदा आगे से रेड का बुनेंगे, रेड एक पड़ा रहेगा इस तरीके से। अब यहाँ से पलट देंगे, फिर से इस तरीके से बुनेंगे। देखें इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपकी नोक जो है बन बहुत ही अच्छे से बन जाएगी, बहुत ही सुंदर सी लगेगी। अगर इस तरीके से आप नहीं बनाते हैं ना तो थोड़ा सा नोक कम अच्छी बनती है, तो इस तरीके को आप अपनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से बना पाएंगे। तो देखिए यहाँ से फिर से इसे पलट देंगे, सीधी साइड से लेंगे, ठीक है, यहाँ से पलट दिया और इस तरीके से फिर से हम करेंगे ब्लैक कलर को ऐड। यहाँ पे देखें यहाँ से एक ब्लैक कलर को ऐड करेंगे और इस तरीके से बनाएंगे सभी फंदों को एक साथ में। अब यहाँ से एक रेड का बुना, एक ब्लैक का बुना, फिर से यहीं से पलट देंगे इस तरीके से। आप देखें यहाँ से सभी फंदों को बुनेंगे, पलट देंगे यहाँ से। अब फिर से करेंगे रेड से दो का एक, यहाँ पे दो का एक करेंगे, ठीक है। अब हमें उतने फंदे दो का एक करने हैं जितने फंदे हमने मतलब आ, लिए थे, यानी कि हमने टेन फंदे लिए थे तो हम टेन फंदे तक की पूरा इसी तरीके से बनाते हुए जाएंगे। देखिए यहाँ से अब एक फंदा फिर से लेंगे और नीचे की साइड पलट देंगे, ऊपर की साइड फिर से इस तरीके से सभी फंदों को बुनेंगे, फटाफट से बुनते हैं इस तरीके से। देखें यहाँ से बुन लिया, अब यहाँ से पलट देंगे, सीधी साइड से लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखें दो का एक, फिर से वही प्रोसेस, दो का एक करेंगे, ब्लैक से बुनेंगे इस तरीके से। प्रोसेस जो मैं बता रही हूँ सेम ही बुनना है आपको, बार बार इसी को कंटिन्यू करते जाना है, ठीक है। इस तरीके से फिर ब्लैक को एक बुनेंगे और यहाँ से पलट देंगे इस तरीके से। यहाँ से देखें अब यहाँ से देखें, इसे उतारेंगे और यहाँ से पलट देंगे। देखें, अब यहाँ से फिर से हम रेड से करेंगे दो का एक। अब यहाँ से हम रेड से कर लेंगे। अब देखें, इस तरीके से हम कंप्लीट ब्लैक बुनेंगे और यहाँ पे देखें देखें दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, ठीक है। लास्ट में हमने जो एक ब्लैक बुना था छोड़ा था, उसे एक ब्लैक को ब्लैक ही बुनेंगे और यहीं से पलट लेंगे इस तरीके से। अब इसे उतारेंगे। देखिए यहाँ पे इसे बार बार हमें बुनना नहीं है, यहाँ पे लास्ट वाला फंदा हमें एक बार से वन साइड से बुनना है, वन साइड से हमें उतार लेना है। दोनों साइड से अगर बुनेंगे तो क्या होगा, बीच में काफ़ी स्पेस हो जाता है तो उसे बाद में हमें भरना पड़ता है, तो वो अच्छा नहीं लगता। आप एक एक साइड में इसी तरीके से एक बार ही बुने तो आसानी से इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा बनेगा, परफेक्ट बन के रेडी होगा। तो देखिए यहाँ से हमने इस कलर को कर लिया है कंप्लीट, इस पत्ती को इस तरीके से जैसे हमने इस पत्तियों को बनाया है उसी तरीके से यहाँ भी बनाया। अब सेम प्रोसेस जैसे हमने हाफ देखे, हाफ डिज़ाइन बन गया, तो सेम प्रोसेस जैसे हमने यहाँ पे बनाया है इसी तरीके से आप बार बार प्रोसेस करते जाएंगे, आपका डिज़ाइन इस तरीके से बन के स्टार शेप में बन के रेडी हो जाएगा। आप चाहे तो अलग-अलग कलर को ऐड करके अलग-अलग डिज़ाइन बना सकते हैं। आप चाहे तो इसी तरीके से दो कलर से बनाएं, आप चाहे तो हर पत्ती को अलग-अलग बना सकते हैं, ठीक है। आपको जैसा पसंद हो, आपके पास जैसे कलर अवेलेबल हो, आप उस तरीके से डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।